Rajasthan भारतीय जनता पार्टी ने आज अपनी दूसरी लिस्ट जारी कर दी, वहीं कांग्रेस ने अपनी पहली लिस्ट जारी करी। जी हां, आपको बता दें 33 लोगों की यह उम्मीदवारों की लिस्ट में कोई भी ऐसा नाम नहीं है जो कि चौंकाने वाला हो। लगभग लगभग जिनकी टिकट तय मानी जा रही थी उन्हीं को टिकट दी गई है। आपको बता दें इनमें जो मुख्य मुख्य नाम है वो है sachin pilot का, उन्हें टोंक से टिकट दी गई है। गोविंद सिंह डोटासरा जो कि प्रदेश अध्यक्ष है rajasthan के, उन्हें लक्ष्मणगढ़ से टिकट दी गई है। सीकर से इस बार उनका मुकाबला सुभाष महरिया से होगा जो कि भूतपूर्व सीकर के सांसद है, और सरदारपुरा से टिकट दी गई है मुख्यमंत्री ashok gehlot को। जी हाँ, इसके साथ साथ जो टिकट दी गई है इसमें खास तौर पे ध्यान रखा गया है कि ना ही sachin pilot के खास लोगों का टिकट काटा गया है, ना ही ashok gehlot के खास लोगों का टिकट काटा गया। अगर बात करें sachin pilot के तीन खास लोग अमित चेचन, इंद्राज गुर्जर और साथ साथ रामकरण भाकड़ को जो है वो, माफ कीजिएगा, मुकेश भाकड़ को जो है वो टिकट दे दी गई है। और महत्वपूर्ण उसमें यह भी है कि जो कि मंत्री है टीकाराम जूली, उन्हें टिकट दी गई है। इसके अलावा टीकाराम जूली के साथ साथ ममता भूपेश मंत्री है, उन्हें टिकट दी गई है। और भंवर सिंह भाटी जो कि कोलायत से आते हैं, यहाँ पे पावर एंड एनर्जी मिनिस्टर है, उन्हें भी टिकट दी गई है। तो कुल मिलाकर छह मंत्रियों को टिकट दी गई है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण रमीला खड़िया, जिन्होंने पिछला चुनाव निर्दलीय लड़ा था और ashok gehlot बार-बार कहते हैं कि उन्होंने उनकी सरकार बचाई, उन्हें भी टिकट दिया गया है। इस बार कांग्रेस के कांग्रेस के सिंबल से पिछली बार उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ा था और उसके बाद में कांग्रेस को समर्थन दिया था। मुख्यमंत्री ashok gehlot जब जब बांसवाड़ा गए, कुशलगढ़ गए, जहां से वो चुनाव लड़ेंगे इस बार कांग्रेस के टिकट पर, उन्होंने बार-बार कहा कि 2020 में जब तथाकथित रूप से सरकार गिराने की कोशिश की गई थी, रमीला खड़िया को कुछ लोगों ने पैसे ऑफर किए थे, तब रमीला खड़िया ने ही उनको इनपुट दिया था और उस जिसके बाद में उनकी सरकार बची थी। तो कुल मिला के अशोक चांदना भी है इस लिस्ट के अंदर और दानिश अबरार भी इस लिस्ट के अंदर, चेतन चौधरी भी इस लिस्ट के अंदर है। तो कुल मिला के जो नाम फिक्स थे पहले से, इस 33 लोग के लिस्ट में से 31 लोग ऐसे हैं जो कि कांग्रेस के सिंबल पर टिकट लड़े हुए या फिर वर्तमान में विधायक है जिन्होंने टिकट हो सकता है पहले निर्दलीय लड़ा हो लेकिन बाद में कांग्रेस में वो शामिल हो गए। एक ललित यादव ऐसा नाम है जिन्हें टिकट दिया गया, इससे पहले वो बसपा से चुनाव लड़े थे और दूसरे नंबर पर आए थे। इस बार उन्हें भी वो एक फ्रेश चेहरा इस लिस्ट के अंदर जिन्हें ये टिकट दिया गया है। बात करें भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो लिस्ट है इस बार सबका ध्यान रखा गया है। राजेंद्र राठौड़ जो कि नेता प्रतिपक्ष है, उनको तारानगर से चुनाव जो है लड़ाया जाएगा चूरू की जगह। तो इस बार इन्होंने अपनी सीट बदली है राजेंद्र राठौड़ ने। इसके अलावा जो विशेष बात है कि मुख्यमंत्री vasundhara raje जो कल दिल्ली भारतीय जनता पार्टी की election कमेटी की मीटिंग में एक पूरा डोजियर लेकर गई थी, उनके भी लोगों को टिकट दिया गया है। vasundhara raje झालरापाटन से चुनाव लड़ेंगी और इसके साथ साथ उनके जो लॉयलिस्ट है, सिद्दीक कुमारी हो, श्रीचंद कृपलानी हो, कालीचरण सराफ हो, अनीता बदेल हो, हेम सिंह भदाना हो, कुल मिला के एक दर्जन। इसमें सबसे महत्वपूर्ण नाम प्रताप सिंह सिंघवी का है, जो कि छह बार विधायक रह चुके हैं, सातवीं बार चुनाव लड़ने जा रहे हैं, उम्र दराज नेता है, उन्हें भी टिकट दी गई है। जिनका टिकट काटा गया, अगर बड़े नामों की बातचीत करें तो सांगानेर से अशोक लाहोटी का टिकट काटा गया है, उनकी जगह भजन लाल शर्मा जो कि संगठन के अंदर मंत्री है, स्टेट संगठन के अंदर BJP के, वो वैसे तो मूलतः भरतपुर के रहने वाले, लेकिन उन्हें सांगानेर से टिकट दिया गया है। बताया जाता है कि अशोक लाहोटी जो कि जयपुर के भूतपूर्व मेयर है, इससे पहले अशोक लाहोटी के ऊपर आरोप लगाया कि उन्होंने यहाँ पे जब एक तथाकथित रूप से साजिश रची जा रही थी मेयर सौम्या गुर्जर के खिलाफ और आरएसएस के नेता निम्बाराम के खिलाफ, एक स्कैम के अंदर उनका नाम आया था, उसमें पर्दे के पीछे की कांग्रेस की मदद कर रहे थे अशोक लाहोटी, जिसकी सजा उन्हें भुगतनी पड़ी है, वो भी मैडम के करीब माने जाते। साथ साथ सुरेंद्र सिंह राठौड़ है, ये महत्वपूर्ण नाम है। तो BJP की लिस्ट के बाद में अब दानिश अबरार बनाम डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा होगा, सवाई माधोपुर में कांटे की टक्कर होगी। गोविंद सिंह डोटासरा लक्ष्मणगढ़ से, Subhash Mahira again another Jat leader है, दोनों ही जाटों का मुकाबला होगा। दिलचस्प लड़ाई होगी कि सुभाष महरिया पहले BJP में थे, फिर वो कांग्रेस में चले गए, फिर वो दोबारा BJP में शामिल हुए। राजेंद्र राठौड़ ने जो है उनकी एंट्री करवाई है। तो ये चुनाव रोचक होता जा रहा है। 33 में से इस बार आला कमान ने कांग्रेस की लिस्ट है, ये ध्यान रखा है कि sachin pilot के लोगों को भी पे भरोसा किया जाए और मुख्यमंत्री ashok gehlot पे भरोसा किया जाए। असल इम्तिहान तब होगा जब कांग्रेस की दूसरी लिस्ट आएगी और इसमें जब कितने पायलट समर्थकों को टिकट दिया जाता है, कितने ashok gehlot समर्थकों को टिकट दिया जाता है, फिर उसके बाद क्या नतीजे होंगे ये देखना होगा। मालवीय नगर से पिछली बार अर्चना शर्मा हारी थी, हालांकि काफी करीबी करीबी टक्कर रही थी, 2000 से कम वोटों का अंतर था, उन्हें फिर से टिकट दिया गया है। पुष्पेंद्र भारद्वाज जो कि पिछली बार चुनाव हार गए थे सांगानेर से अशोक लाहोटी के खिलाफ, उन्हें भी टिकट दिया गया है। तो देखना दिलचस्प होगा। सांगानेर जो कि गढ़ है आरएसएस का, घनश्याम तिवाड़ी जो कि उपसभापति है राज्यसभा के अंदर, राज्यसभा के सांसद है, वो भी वहां से पहले चुनाव लड़ चुके हैं। तो संघ की पूरी ताकत के साथ भजनलाल शर्मा चुनाव लड़ेंगे। वहीं पुष्पेंद्र भारद्वाज युवाओं में काफी पॉपुलर है, हालांकि पिछली बार चुनाव बड़े मतों से हार गए थे, इस बार उन्हें भी टिकट दी गई है। तो दिलचस्प है ये rajasthan का चुनाव और देखना यह होगा कि कांग्रेस की जब एक बड़ी लिस्ट आती है, अब तिरासी प्लस इकतालीस तकरीबन 123 लोगों की लिस्ट BJP जारी कर चुकी है, कांग्रेस है पीछे 34 दिन और 37 दिन बचे आज से वोट पड़ने में, तो इंतजार होगा कांग्रेस की अगली लिस्ट का भी। कैमरा पर्सन मनोज के साथ जयपुर से जयकिशन शर्मा, Chunav Aaj Tak.